Hello friends, this is Harvinder Singh and welcome to the YouTube channel Learn with Harvinder Sir. और इस वीडियो में हम करेंगे punjabi कक्षा नौवीं साहित्यमाला पुस्तक में से वार्तक, जिसका नाम है mud vekhya pind, जिसके लेखक हैं बलराज साहनी। दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें कि इस वीडियो में हमने इस पाठ को hindi में एक्सप्लेन किया है, पर अगर आप सबने हमारे साथ punjabi में इस पाठ को समझना है या इसके प्रश्न उत्तर करने हैं तो हमने उनकी अलग से वीडियोस बनाई हैं, जिनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं और आप सभी विद्यार्थी उन वीडियोस को भी ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आप सबने YouTube channel Learn with Harvinder Sir को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि नए वीडियोस आप सभी तक समय पर पहुंच सकें। और शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले हम लेखक के बारे थोड़ा बहुत जान लेते हैं। इस पाठ के लेखक है बलराज साहनी जी, जिनका जन्म 1 मई 1913 ईस्वी को रावलपिंडी में हुआ। 1934 में उन्होंने अंग्रेज़ी में एमए की। उसके बाद उन्होंने कई तरह के काम किए, जैसे सबसे पहले उन्होंने व्यापार किया, बिजनेस किया। उसके बाद उन्होंने पत्रकारी की, जर्नलिज्म किया। उसको, उसके बाद वह hindi के अध्यापक भी रहे। उसके बाद वह बीबीसी लंदन में अनाउंसर भी रहे। पर जो उनका मेन काम था, मुख्य कित्ता था, वो था एक्टिंग। तो उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, जैसे काबली वाला, दो बीघा ज़मीन, हम लोग, हीरा मोती। इसके अलावा उन्होंने कई रचनाएं भी लिखी, जैसे मेरा पाकिस्तानी सफ़रनामा, मेरा रूसी सफ़रनामा। और ये जो वार्तक हम पढ़ रहे हैं mud vekhya pind, यह मेरा पाकिस्तान मेरा पाकिस्तानी सफ़रनामा का ही एक अंश है, उसी का एक हिस्सा है। आओ हम देखते हैं वार्तक में क्या होता है। और लेखक शुरू में ये कहते हैं कि बात है 16 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ ईस्वी की, जब लेखक पाकिस्तान गए तो सबसे पहले वहाँ पे उन्होंने रिपोर्ट लिखाई, क्योंकि वहाँ फॉर्मेलिटी करनी करनी पड़ती क्योंकि वो इंडिया से पाकिस्तान गए थे। तो पहले उन्होंने थाने में रिपोर्ट लिखाई और उसके बाद वह बस अड्डे गए और बस अड्डे से लेखक ने जाना था भेरा, जो भेरा बस अड्डे से 60-70 मील की दूरी पे है। लेखक के साथ लेखक के तीन दोस्त भी थे। कौन कौन से दोस्त थे? सिकंदर, शाकिर, मुस्तिहिमीन। तो ये लेखक के पाकिस्तानी दोस्त थे। अब लेखक को ये लग रहा था कि भेरे जाना एक सौखी जी मुहिम है, लेखक को ये आसान सा जाप रहा था, पर लेखक को ये नहीं पता था कि उसके कि लेखक के ऊपर जज्बों का तूफान, इमोशंस का तूफान है, वह टूटने वाला। और लेखक 40 साल बाद जा रहा था भेरा। जब लेखक आठ नौ सालों का आठ नौ सालों का होता था तब उधर रहता था। अब उसके बाद हमें भेरे के बारे में बताया गया कि जो भेरा है वो छोटा सा शहर है। तो लेखक छोटे होते वहाँ दौड़े लगाया करता था। तो भेड़े में क्या कि खुकरैन बिरा की खुकरैन बिरादरियाँ वालों के अलग अलग मोहल्ले होते हैं, जैसे कि साहनियों का अलग मोहल्ला, कोहलियों का अलग मोहल्ला, आनंदा का अलग मोहल्ला, और हर मोहल्ले का अपना दरवाज़ा होता। अब लेखक बस में बैठे हुए अपने बचपन को याद कर रहा था कि उसके ताई जी अपनी कुछ साथी अपनी कुछ साथियों के साथ, मीन्स की सखियों के साथ सुबह सुबह झेलम दरिया जाके स्नान करते थे और कभी कभी लेखक और उसका छोटा भाई भीष्म भी साथ जाते थे। और रास्ते में तीन पड़ाव आते थे, कौन कौन से? चिड़ी चौक, कड़ीपन और औखा पेंडा।
और चिड़ी चौक के नेड़े के उसके नज़दीक एक मैदान था जहाँ मेला लगता था, जहाँ पे औरतें और लड़कियाँ हो इकट्ठियाँ होती थी, वहाँ पे त्रिंजन लगता था जहाँ स्त्रियाँ लेडीज़ चरखा कतती थी। तो त्रिंजन का प्रधान कौन था कि किसकी प्रधानगी हेठ त्रिंजन लगता था? लेखक के माता जी की प्रधानगी के नीचे वह त्रिंजन लगता था। और इसमें लेखक की बहनें, दोनों बहनें और लेखक की बहनों की सहेलियां भी चरखा कात चरखा कतदियाँ थीं। और बचपन में लेखक वहाँ लुकन मिट्टी छुपन छुपाई खेलता था और बूटे तोड़ के तूतड़ियों के वाजे बनाते थे। आ, आते जाते लोगों के सलवारों में सिट्टे मीन्स के सिट्टे तोड़ के घुसेड़ देते थे। तो लेखक अपने बेंडू जीवन में अपने बचपन को याद कर रहा है। अब बस में बैठे लेखक अपने बचपन की यादें ताज़ा कर रहे हैं और लेखक के साथ वाले सीट में एक बुढ़ी औरत अपने बेटे के साथ आके बैठ जाती है। और वह बुढ़ी औरत की शक्ल लेखक की माँ की तरह होती है। और जो बस है वह भुल्लोवाल जाके रुकती है और भुल्लोवाल भेरे से 10-12 मील दूर होता है और जो बस है वहाँ पौना घंटा रुकनी थी, पर लेखक के पास सिर्फ तीन घंटे का ही समय था, बहुत लिमिटेड टाइम था। तो लेखक बस अड्डे के प्रबंधक के पास जाता है, उसको सारी बात बताता है। तो प्रबंधक प्रबंधक कहता है कि भेरे में अब है क्या, कि भेरा तो छोटा सा शहर है। तो लेखक कहता है कि मुझे अपनी मिट्टी खींच लाई है। अब प्रबंधक लेखक को देखता है कि उसने पतलून पतलून पाई हुई है, कोट पाया हुआ है, सूटेड बूटेड है। तो प्रबंधक को इस बात की उम्मीद नहीं होती, तो वह पैंतालीस मिनट के बदले पंद्रह मिनटों में ही बस को तोड़ देता है। अब लेखक पहुंच जाता है भेरा। अब भेरे शहर में ना दो दरवाजे हैं। अगर रेलवे स्टेशन से जाओ तो सबसे पहले सानियों का मोहल्ला आता है और अगर पिछली तरफ से जाओ, बस अड्डे से जाओ तो पीछे का दरवाज़ा आता है जिसे बलोची दरवाज़ा कहा जाता है। तो लेखक है पीछे बलोची दरवाजे की तरफ से जाता है क्योंकि वह बस अड्डे से जाता है। अब पहले थाने जाकर रिपोर्ट लिखवाई जाती है और जो थाने का इंस्पेक्टर होता है वह सानियों को बहुत अच्छे से जानता है, तो वह आमद और रुखसत, आने और जाने के अंदराज, एंट्री इकट्ठी कर देता है ताकि लेखक को दोबारा ना आना पड़े और लेखक का समय है वह बच सके। अब लेखक को यह याद होता है कि गली की गली के कोने में एक कुआं होता है और कुएं के सामने चाचा जी का घर होता है जिसमें लकड़ का दरवाज़ा होता है जिसमें बहुत ही अच्छी तरह चौपकारी काम किया रहता है। और फिर लेखक को चौधरी गुलाम मोहम्मद का घर मिलता है। अब चौधरी जो चौधरी गुलाम मोहम्मद जो हैं वह लेखक की उम्र में के ही होते हैं और दोनों इकट्ठे ही बचपन में खेला करते थे। वह दोनों दादे पोतरे भाई थे, दोनों एक ही खानदान में से थे। और बंटवारे के बाद क्या हुआ, देश के बंटवारे के बाद चौधरी गुलाम मोहम्मद पाकिस्तान रह गए, मुसलमान हो गए और जो लेखक है वह भारत आ गए, इंडिया आ गए। अब गुलाम मोहम्मद के घर के बाहर एक टिब्बा था। टिब्बा क्या होता है, मिट्टी का ढेर या मिट्टी का छोटा सा पहाड़। तो वह गुलाम मोहम्मद के घर के बाहर था। अब लेखक को ये याद है कि जो उसका पहले का घर होता था उसके बाहर भी एक टिब्बा था। फिर उसके बाद क्या होता है कि गुलाम मोहम्मद का बेटा अनवर लेखक के पैरों को हाथ लगाता है, लेखक के पैर छूता है, लेखक उसकी पीठ में हाथ फेर के उसको आशीष देता है, आशीर्वाद देता है। अब जरा जो लेखक है चौधरी गुलाम मोहम्मद से अपने मकान के बारे में पूछता है, पर चौधरी गुलाम मोहम्मद उसको गोलमोल सा जवाब देता है। तो लेखक को तो पहले यह लगता है कि जिस मकान में वो बैठा है कि चौधरी गुलाम मोहम्मद का मकान ही उसका अपना मकान है। तो लेखक को ऐसा क्यों लगता है, क्योंकि गुलाम मोहम्मद के घर के आगे भी एक टिब्बा था और लेखक के घर के आगे भी एक टिब्बा था, तो लेखक को इस करके ऐसा लगता है कि ये उसी का ही घर है। पर यह लेखक का घर नहीं होता, लेखक का घर किसी दूसरी तरफ होता है। और उसके बाद क्या होता है कि लेखक के दोस्त लेखक को कहते हैं कि अपना घर भी ढूंढ लो, तो लेखक कहते हैं कि मैंने अपने भाई से मिल लिया, अब मकान देख के क्या करना है। फिर जो चौधरी गुलाम मोहम्मद है वह अपने बेटे अनवर को कहते हैं कि दोस्त मोहम्मद को बुला के लाओ। दोस्त मोहम्मद कौन है? एक सत्तर साल का बुजुर्ग है जो कि चिट्टे रंग की वह पग बांधता है, वह उसी तरह की पग बांधता है दोस्त मोहम्मद जैसे लेखक के पिताजी बांधते थे। अब जो देश अब जो दोस्त मोहम्मद है वह दीवान देशराज साहनी की देखभाल करता है। देशराज साहनी कौन था? वह एक बैरिस्टर था, वकील था और वह रावलपिंडी में प्रैक्टिस करता था। और लेखक के बुआ की बेटी उनके बेटे के साथ है ब्याही हुई थी, उसके साथ उसकी शादी हुई थी। अब दोस्त मोहम्मद को भी लेखक के घर के बारे में पता नहीं होता और वह दोनों बचपन की यादें ताज़े करके रोते हैं। तो कौन कौन रोता है? चौधरी गुलाम मोहम्मद भी रो रहा होता है और दोस्त मोहम्मद भी रो रहा होता है। अब लेखक को अपने घर जाना है पर उसको पता ही नहीं कि उसका घर कहाँ है। अब सिकंदर के कहने पे लेखक है गली में चला जाता है अपना घर ढूंढने, तो उसको एक घर दिखाई देता है जहाँ वह बचपन में खेला करता था और वह घर उसके दोस्त का था। और लेखक को अपने दोस्त का घर भी मिल जाता है और उसके बाद उस घर के बाहर एक गरीब सा आदमी चादर लपेट के बैठा होता है और लेखक उससे पूछ के घर के अंदर चला जाता है। फिर वह छत पे चला जाता है और छत में जाके उसको अपने घर का सोफ़ा दिख जाता है। सोफ़ा क्या होता है? दरवाजे के आगे एक किस्म की ड्योढ़ी जहाँ पे लोग बैठा करते हैं। तो लेखक को अपना घर दिख जाता है, ड्योढ़ी दिख जाती है, कमरा दिख जाता है, रसोई भी दिख जाती है। फिर लेखक कहते हैं वह हमारा घर, उस कमरे में मेरी बहन की कुड़माई मंगनी हुई थी। और उस लेखक को अपनी बहन याद आ जाती है पर उसकी बहन है उसकी मौत हो चुकी होती है, उसकी बहन मर चुकी होती है। अब लेखक क्या रोने लग जाता है और वह कहता है रब्बा मेरी बहन मुझे मोड़ दे, मुझे वापस कर दे। अब लेखक रो रहा होता है। अब लेखक को शर्म आ रही थी कि वह ऊपरे देश में है कि दूसरे देश में है, ऊपरे बंदों के बीच में है और वह क्या कर रहा है, पर लेखक का अपने ऊपर है काबू नहीं है, कंट्रोल नहीं है। तो इस तरह ये जो वार्तक है वह ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों इस पार्ट में हमने ये देखा कि किस तरह लेखक शब्दों के राह ही अपनी भावनाओं को, अपने जज्बातों को, अपने इमोशंस को इस वार्तक के रूप में प्रकट करता है।